तो स्टूडेंट्स ये है हमारा question number 8। If 22.5 metres of uniform iron rod weights 85.5 kg, what will be the length of 22.8 kg of the same rod? ये कह रहा है कि इतनी लेंथ में कितना वजन है, 85.5 kg है। तो बताइए इतनी वजन में क्या लेंथ होगी उसी रॉड की। तो बच्चे क्या करो, आप 22.8 kg का तब बता पाओगे जब आपको 1 kg का पता हो। तो पहले हम 1 kg का फाइंड करेंगे और जब 1 का पता चल जाएगा तो उसमें 22.8 का ही बोथ साइड मल्टीप्लाई कर देंगे। नहीं समझ में आया तो देखो, आप कहें length of iron rod weight 85.5 kg equals to कितनी, क्या लेंथ है, जब वजन ये है तो वो दे रखी है कितनी, 22.5 मीटर। जब वजन ये है तो लंबाई ये है। तो आप मुझे बताओ कि length of iron rod weighs 1 kg, जब 1 kg होगा तो क्या होगा, तो आप इसमें डिवाइड कर दें बोथ साइड, तब बनेगा 1 kg। तो 85.5 ये लेंथ है। हमें 1 का नहीं बताना, हमें कितने का बताना है, 22.8 का। तो आप क्या कहेंगे कि length of iron rod weight कितना, 22.8 kg equal, तो हमें 1 kg का तो पता था वो कितना है, ये है 1 kg का, लेकिन हमें कितने का बताना है, इतने का। तो बोथ साइड दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो बस आप इसको क्या करें, इसे सॉल्व कर लें, आपको लेंथ पता चल जाएगी। कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, डेसिमल से तो डेसिमल रिमूव, और इस डेसिमल को रिमूव करोगे तो नीचे 10 आ जाएगा। 5 के टेबल से दोनों कट कर रहे हैं तो 5 4 ज़ा 20 और 5 5 ज़ा 25। 5 के टेबल से इसको भी कट कर रहे हैं तो 5 1 ज़ा 5, 5 7 ज़ा और 5 1 ज़ा। 9 के टेबल से दोनों कट हो रहे हैं दोबारा, तो 9 5 ज़ा 45 और 9 से इसको कट कर रहे हैं तो कितने बार जा रहा है, 9 1 ज़ा 9 और 9 9 ज़ा, ठीक है। अब देखिए हम फिर कट कर रहे हैं इसको किससे, 5 के टेबल से ये दोनों कट हो रहे हैं, तो 5 1 ज़ा 5 और 5 2 ज़ा 10। 2 के टेबल से ये कट हो रहा है, 2 1 ज़ा 2 1 ज़ा 2 4 ज़ा, और 19 6 ज़ा वन वन फोर होता है। तो हमारे पास कुल क्या बचा है? सिक्स। तो आप कहोगे सिक्स मीटर आंसर। तो बेटा length of iron rod weight 22.8 kg is 6 metre. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करें।